आप देख रहे हैं प्राइमिटिया दिव्स खबर के अंतर का सच हम आप पर हुए जुरुप रातरें के उखास करें। गोंधिया शहर पुलिस थाना अंतरगत गनेश नगर में गुरुवार को दिन दाहाडी चोरो ने सराफा दुकान में घुस कर लगभग 20 तोले सोने के आभुशन से भरी बैक पर हाथ साफ किया। सुबह 11 बच कर 52 मिनट के दौरान घटी तिस घटना से परिसर के व्यापारियों में हरकम मचा है। ये घटना दुकान में लगे सीसी टीवी कैमरे में कैद हो गए। इस संदर्भ में शहर पुलिस थाने के पुलिस ने रिक्षक बबन आभार ने बताया कि शहर के गरिश नगर में स्थित आभुशन ज्वेलर्स के दुकानदार दीपक सोनी के मताबिक इस बैग में अंदाजन 20 तोले सोने के आभुशन होने का बताया गया है। इसके कीमत लगभग 10 लाख रुपए आखी गई है। उन्होंने बताया कि दुकानदार दीपक सोनी ने हमेशा की तरह गुरुवार को दुकान शुरू किया। इस दौरान दुकानदार ने घर से दो बैग अपने साथ दुकान लेकर आया और काउंटर पर रख दिये। इस बीच वह दुकान से सौ मिटर की दूरी की अंतर पर गया था। मौके का फायदा उठा कर अग्याद चोरों ने दुकान के काउंटर पर नखी दो में से सोने के आभुशनों से भरी बैग तथा कुछ नकद राशी लेकर भाग गये। घटना के जानकारी मिलते ही पुलिस की टीम ने तुरन घटना सल पर पहुँचकर चोरों का सुराग लगाने के लिए अलग-अलग स्थानों पर टीम को रवारा कर दिया है। लेखनी है कि गोणिय शहर में पिछले कुछ दिनों से चोर गिरोह सक्रिय है। लगातार चोरी की घटनाओं से पुलिस प्रशासन की कारे प्रणाली पर सवाल उठाये जा रहे है। दिन दहाडे हुई इस चोरी की घटना के बाद शहर वासियों में भैका माहुल है। BS Crime India News के साथ जुड़े रहने के लिए यूटूब, वेबसाइट, ट्वीटर, फेस्बुक, इंस्टाग्राम पर वीडियो देख, लाइक, कमेंट और शेयर करे। साथी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूले। और गूगल प्ले स्टोर से BS Crime India News.com की एप्लिकेशन को डाउनलोड कर रोजाना तरजा खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे।